उत्रकंड के लिए अगले चार दिन भारी सावित हो सकते हैं जा मौसम विभाग ने भारी वारिस की चेताबनी दी है मौसम विभाग ने भूस्त कलन जलबराव और नदियों में पानी बढ़ने की आशंका जताई है मौसम विभाग में देहरादून ने निताल बागिश्वर जिले में भारी वारिस का येलो अलर्ट जारी किया है देहरादून से अबनीश गुपता की रिपोर्ट जुलाई में जो एक्टिविटी अभी तक भी मिली है तो ठीक मिली है खुरीब खुरीब मौनसून जो एक, जो इक दो तारी की बात करने तो उसमे एक्टिव रहाए और तीन चार में तो अगर बात करने तो थोड़ा जो नौर्मल की आसपासी रहिए अभी पास 24 आउर्स जो है वो नॉर्मल ही है और दो में भी जो नॉर्मल की आसपा से आए ता लेकिन हा जैसे आपका 29 ता 30 से आए एक तारिक था तो इसमें एक्टिव रहा था